नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं गर्दन में मोच के कारण, लक्षण और उपचार। गर्दन में तेजी से पीछे की तरफ और फिर उसी समय आगे की तरफ झटका लगने पर गर्दन में मोच आ जाती है, जिसे विप्लेस कहा जाता है। यह काफ़ी पीड़ादायक होती है। यह मुख्य रूप से गाड़ी के पीछे से टक्कर लगने के कारण भी होता है, लेकिन कुछ मामलों में यह सिर में कुछ तेजी से लगने, खेलकूद या हिंसात्मक गतिविधियों के दौरान भी हो सकता है। और काफ़ी बार ये बोझ उठाने के चक्कर में भी आ जाती है। इसके लक्षण आमतौर पर विप्लेस का कारण बनने वाली दुर्घटना होने के 24 घंटों के बाद दिखाई देता है। गर्दन में मोच के लक्षण आमतौर पर कुछ हफ्तों तक रहते हैं। गर्दन में मोच आने पर होने वाले लक्षणों में आमतौर पर गर्दन में दर्द होना, मांसपेशियों में अकड़न आना आदि शामिल है। गर्दन में लगी चोट की गंभीरता पर निर्भर करते हुए कुछ अन्य लक्षण भी विकसित हो सकते हैं, जैसे गर्दन व कंधों के पिछले हिस्से को छूने पर दर्द होना, गर्दन में सूजन होना, गर्दन के पिछले हिस्से और अगले हिस्से में मौजूद मांसपेशियों में ऐंठन आना, कंधों के पिछले हिस्से की मांसपेशियों में ऐंठन होना, गर्दन को हिलाने डुलाने में दिक्कत होना, सिर दर्द, ठीक से सोना पाना और थकान महसूस होना, जबड़े में अकड़न या चबाने में कठिनाई होना। यदि गर्दन में गंभीर रूप से मोच आ गई है तो ऐसे में कुछ गंभीर लक्षण भी हो सकते हैं, जैसे ठीक से दिखाई न देना, कान बजना, नसों संबंधी अन्य समस्या आदि। याददाश्त संबंधी समस्या या ध्यान लगाने में कठिनाई महसूस होना, बार बार नींद से उठना, चिड़चिड़ापन होना, धुंधला दिखाई देना, डिप्रेशन होना। डॉक्टर को कब दिखाना चाहिए? यदि आपको निम्न में से कोई भी समस्या हो रही है तो आपको तुरंत डॉक्टर से मदद लेनी चाहिए। यदि दर्द व अन्य लक्षण गर्दन के साथ साथ कंधों व शरीर के अन्य हिस्सों में भी होने लगे तब बार बार गर्दन में अकड़न व दर्द होना, सिर हिलाने में दर्द होना, गर्दन में गंभीर रूप से दर्द होना, कंधे, बाह और टांगों में सूजन व दर्द होने पर आपको डॉक्टर से जरूर से जरूर दिखा लेना चाहिए। आंतों व मूत्राशय संबंधी कोई समस्या होना, बाहों में कमजोरी या सुन्नपन महसूस करना, ऐसा लक्षण आपको दिखाई दे तो तुरंत आप डॉक्टर के पास जाएं। गर्दन में मोच के कारण व जोखिम कारक। जब गर्दन में पहले पीछे की तरफ और तुरंत बाद आगे की तरफ जोरदार झटका लगता है तो इस स्थिति में गर्दन की मांसपेशियों में अकड़न आ जाती है और गर्दन में मोच आ जाती है। झटके के दौरान गर्दन में मौजूद टेंडन और लिगामेंट्स में अत्यधिक खिंचाव आ जाता है और वे फट जाते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप विप्लेस हो जाता है। यह स्थिति मांसपेशियों की वजह से हो रही स्थिति में बदतर हो जाती है, क्योंकि झटके के दौरान मांसपेशियां सिर को वापस सामान्य दिशा में लाने के लिए जोर लगाती है। सिर को सामान्य स्थिति में खींचने के दौरान मांसपेशियों में खिंचाव आ जाता है और वे क्षतिग्रस्त हो जाते हैं। सिर में जोर से कुछ लगने या आघात होने की स्थिति को जॉल्ट कहा जाता है। यह सिर के बराबर अगले या पिछले हिस्से में हो सकता है। वाहन आदि के दौरान लगी छोटी मोटी टक्कर के दौरान भी गर्दन में मोच आ सकती है। गर्दन में मोच होने के मुख्य कारण निम्न हो सकते हैं। गर्दन में अचानक से मोड़ आ जाने के कारण मांसपेशियां अकड़ जाना, उदाहरण के लिए तेज गति वाले झूले झूलना, साइकिल पर छोटी मोटी चोट लगना, फिसलना या गिरना आदि। गर्दन को बार बार एक ही दिशा में हिलाने जैसी कोई गतिविधि करना या फिर गर्दन को लंबे समय तक मोड़ कर रखना, जैसे फ़ोन पर बात करने के दौरान मोबाइल को कंधे और गर्दन के बीच में अटका कर रखना। बच्चे को धमकाने के दौरान उसे पकड़कर जोर से हिलाना, इस दौरान बच्चे की गर्दन में मोच आने के साथ साथ उसके मस्तिष्क या रीढ़ की हड्डी संबंधित कई समस्याएं हो सकती है। गर्दन में मोच आने का खतरा कब बढ़ता है? कुछ स्थितियां हैं जो गर्दन में मोच आने के खतरे को बढ़ा सकती है। हिंसात्मक गतिविधियां जैसे गर्दन के आसपास मुक्का लगना, घुड़सवारी करना, साइकिल से गिर जाना, आपके वाहन को पीछे से कोई दूसरा वाहन टक्कर मार दे, कार के ब्रेक लगने के दौरान झटका लगना, गिरने के दौरान सिर में तेजी से पीछे की तरफ झटका लगना, सिर में कोई भारी वस्तु आकर गिरना या काफ़ी भारी बोझा उठाना, ऐसे काम करना जिसमें गर्दन की मांसपेशियां गतिशील ना रहती हो। ऐसी स्थिति में एक्सीडेंट होने पर स्थिर मांसपेशियां अचानक से स्ट्रेच होकर क्षतिग्रस्त हो जाती है। वृद्ध व बच्चों में ये समस्याएं थोड़ी जल्दी हो जाती है, इसलिए इनका ध्यान बहुत ही ज़रूरी तरीके से रखना होता है। पुरुषों के मुकाबले महिलाओं को गर्दन की मोच होने का खतरा अधिक होता है। गर्दन में मोच से बचाव। आमतौर पर गर्दन में मोच आने से बचाव किया जा सकता है, लेकिन कुछ मामलों में यह संभव नहीं होता। गर्दन में मोच के ज़्यादातर मामले वाहन आदि की टक्कर के दौरान होते हैं, इसलिए ऐसी स्थिति में गर्दन में मोच आने से बचाव करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। हालांकि ठीक तरीके से सीट बेल्ट लगाकर इसके खतरे को कुछ हद तक कम किया जा सकता है। वैसे तो वाहन एक्सीडेंट आदि दुर्घटनाओं की रोकथाम का करना संभव नहीं है, लेकिन सुरक्षात्मक उपकरण काफ़ी एडवांस हो गए हैं, तो दुर्घटनाएं कम करने का लगातार प्रयास करें। कई प्रकार की सीट बेल्ट और सिर के उपकरणों को काफ़ी एडवांस बना दिया गया है, जिससे गर्दन में मोच का जोखिम काफ़ी कम हो जाता है। वाहन चलाने से पहले हेडरेस्ट को अपने सिर के अनुसार उचित रूप से एडजस्ट कर लेना चाहिए, ताकि वाहन चलाते समय झटका आदि लगने पर सिर अधिक पीछे की तरफ ना जाए। सिर को अधिक पीछे जाने से रोककर गर्दन में मोच आने के दुख से बचा जा सकता है। गर्दन में मोच का इलाज। गर्दन में मोच आने के बाद जितना जल्दी हो सके उसकी बर्फ़ से सिकाई करें। ऐसा करने से दर्द व सूजन कम हो जाती है। बर्फ़ को किसी पतले तौलिए या कपड़े में लपेट लें और हर तीन से चार घंटे बाद पंद्रह मिनट तक सिकाई करें।
गर्दन में मोच यानी विप्लेस का इलाज करने के लिए गर्दन की गर्म व नम चीज़ों से भी सिकाई की जा सकती है, लेकिन इससे पहले बर्फ़ सिकाई करने का ही सुझाव दिया जाता है। जब मोच की शुरुआती सूजन चली जाती है तो आप उसकी गर्म सिकाई भी कर सकते हैं। गर्दन की गर्म सिकाई करने के लिए आप नम व गर्म तौलिए का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर गर्म पानी से नहा सकते हैं। यदि आप गर्म पानी से नहा रहे हैं तो उसमें नमक और फिटकरी भी डाल सकते हैं, परंतु ये ध्यान रखें कि जब आप इस पानी से नहाएं तो सीधे पंखे में जाकर ना बैठे, वरना आपको नुकसान हो सकता है। यदि आपकी गर्दन में मोच आ गई है तो डॉक्टर नेक ब्रेस यानी गर्दन में लगाने वाला पट्टा जैसा उपकरण देते हैं, उसका इस्तेमाल करने के लिए आपको मना किया जाता है। गर्दन को सामान्य रूप से गतिशील रखना विप्लेस का इलाज करने में मदद करता है। गर्दन में मोच आने के कारण हो रहे दर्द को कम करने के लिए कुछ प्रकार की पेन किलर दवाएं भी उपलब्ध है, जैसे पैरासीटामोल या इबुप्रोफेन आदि। यदि ये दवाएं काम ना करें तो डॉक्टर कुछ इनसे शक्तिशाली दवाएं आपको लिख सकते हैं, इसलिए आप अपने डॉक्टर से विचार विमर्श करें और वो आपको फिजियोथेरेपी और स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज को भी कह सकते हैं, तो आप उनके अनुसार इन उपायों को अपना सकते हैं।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।